Hello everyone, welcome to OJAANK IAS RAS. OJAANK IAS RAS में आपका स्वागत है। I am your science faculty. पिछले कुछ दिनों में हम साइंस के कुछ अलग अलग टॉपिक्स के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। आज हम टेक्नोलॉजी का एक टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसे अभी RAS मेंस के सिलेबस में नया जोड़ा गया है, जिसका नाम है OTT platforms और उसके रेगुलेशंस। तो आज हम OTT platforms क्या है, उनके ऊपर क्या क्या रेगुलेशंस लगाए गए हैं, क्या रेगुलेशन उसको कौन कंट्रोल करता है, और अगर अभी कंट्रोल कर रहा है तो पहले क्या उसके ऊपर कंट्रोलिंग थी या नहीं थी, उसके बारे में हम एक एक जानकारी लेंगे और उसके साथ ही साथ हम उसके बारे में अलग मेंस के हिसाब से क्या क्वेश्चन बन सकता है उसके बारे में भी आज हम डिस्कस करेंगे। तो आज हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन होगा OTT platforms. तो सबसे पहले हम बात करते हैं OTT platforms का मतलब क्या होता है। अगर इसमें इसको सामान्य भाषा में समझूं तो OTT platforms का मतलब होता है जिस पर आप वेब सीरीज देखते हो। वेब सीरीज यानी कि अलग अलग प्रकार की वेब सीरीज आती है, जिसमें जमतारा हो गई, जमतारा हो गई, या फिर आप कह सकते हैं स्पेशल ऑप्स हो गई, स्पेशल ऑप्स हो गई। इस तरह की जो वेब सीरीज हैं जिस या फिर जो मिर्जापुर हो गई, इस तरह की जो वेब सीरीज हैं वो हमेशा OTT platforms पर अभी स्ट्रीम की जा रही है। तो अगर मैं इन शॉर्ट में बताऊं तो ये OTT platforms कौन कौन से हैं, तो एग्जांपल के तौर पर हम बात करूं तो Voot, Viu, Amazon Prime, Netflix, ये सारे अल्ट बालाजी, ये सारे क्या हैं, OTT platforms हैं। लेकिन ये अभी ही न्यूज में क्यों आए हैं और इनको RAS मेंस के सिलेबस में इस बार क्यों जोड़ा गया है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो सबसे पहले हम समझते हैं यहाँ पर OTT platforms का मतलब क्या होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं OTT। OTT का मतलब होता है ओवर द टॉप. OTT से मतलब होता है ओवर द टॉप. अब इसका मतलब क्या है, OTT platforms क्या करते हैं, OTT platforms एक वेब बेस्ड सर्विस होती है जो हमें क्या ऑफर करती है, जो हमें ऑडियो और वीडियो कंटेंट की होस्टिंग एंड स्ट्रीमिंग सर्विस को ऑफर करने का काम करती है। तो जितने भी ऑडियो और वीडियो कंटेंट है उनको होस्ट करना और उनकी उनकी स्ट्रीमिंग करना, ये काम होता है OTT platforms का। जैसे कि आप जितनी भी वेब सीरीज देखते हो, लेकिन आज की तारीख में बहुत सारी मूवीज भी हैं जो आपके OTT platforms पर आजकल स्ट्रीम होने लग गई हैं। ऐसा क्यों हुआ, ये हम दो मिनट में समझेंगे कि आजकल जितनी भी मूवीज हैं वो ज्यादातर मूवीज चाहे वो लो बजट की हो या हाई बजट की हो, वो OTT platform से स्ट्रीम क्यों होने लग गई है। तो OTT platforms क्या होता है, OTT platform का मतलब होता है over the top. Over the top applications हमें web based audio video hosting और उनकी स्ट्रीमिंग की सर्विस प्रोवाइड करवाता है OTT platform के माध्यम से। जैसे नेटफ्लिक्स हो गया, अमेजन हो गया, अमेजन प्राइम वीडियो हो गया, हॉटस्टार हो गया, ये सारी क्या है OTT platforms हैं जो हमारे वेब बेस्ड सर्विस देते हैं, जो ऑडियो और वीडियो कंटेंट को स्ट्रीम और होस्ट करने का काम करते हैं। लेकिन यहाँ पर सवाल आता है कि सर ये अभी न्यूज में क्यों है, तो इसको हम एक बहुत ही छोटे से एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे आप आइडियली पुराने जमाने में जो टीवी चलाते थे उसका क्या होता था, केबल कनेक्शन होता था, यानी कि कोएक्सियल केबल के थ्रू आपके घर पर वो वायर आता था और वो वायर टीवी के टीवी के पीछे की तरफ लगाया जाता था, जहां पर एक सैटेलाइट बॉक्स होता था जो आपको टीवी सर्विस प्रोवाइडर है जिसके यहाँ से आपको चैनल चलते थे, तो उसके पास एक फिक्स चैनल होता था जो आपके एक टीवी के अंदर चलता था। लेकिन बाद में कोएक्सियल केबल के बाद में एक नई सर्विस आई जिसको हमने कहा सैटेलाइट कनेक्शन। सैटेलाइट कनेक्शन का मतलब ये होता है कि जैसे आपके छत पर जो एंटीना टाइप लगता है उसका सीधा कनेक्शन आपके टीवी के अंदर होता है, तो उसमें आप जिस हिसाब से आप पे करोगे उस हिसाब से क्या कर सकते हो, आप अपने चैनल्स को यूज कर सकते हो। तो ये दो सर्विस पहले चलती थी जिसको हम बोलते थे केबल कनेक्शन, और दूसरा आता था आपका सैटेलाइट कनेक्शन। केबल कनेक्शन का मतलब है कि टीवी सर्विस प्रोवाइडर के यहां से आपके यहां पर एक केबल आता था, वो केबल आपके टीवी में लगता था। सेकंड नंबर पे आता है सैटेलाइट कनेक्शन। सैटेलाइट कनेक्शन का मतलब आपकी टीवी का सीधा लिंक सैटेलाइट से होता था, जिसमें आपकी रूफ यानी कि छत पर एक एंटीना टाइप, जैसे कि जिसको आप अपने तवा टाइप कहते हो, वो लगाया जाता था, जो सीधा सैटेलाइट से सिग्नल्स को कैच करता था और आपकी टीवी में उसको सेंड करता था, जिससे आपके टीवी के सारे चैनल्स चलते थे। लेकिन इसी को आगे बढ़ाते हुए ओटीटी आई यानी कि ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म्स, इस पर क्या कर सकते हैं हम, वेब बेस्ड यानी कि इंटरनेट पर आधारित ऑडियो और वीडियो कंटेंट को स्ट्रीम करना और होस्ट करने की सेवाएं दी हमको ओटीटी यानी कि ओवर द प्लेटफॉर्म एप्लीकेशंस ने। अब इसमें मैं सबसे ज्यादा जरूरत किसकी होती है, तो द दिस मीडिया यानी कि OTT media service can be easily accessed through mobile phones, laptops, smart TV and other audio visual devices with the help of internet. यानी कि ओटीटी सेवाओं का लाभ कौन ले सकता है, जिसके पास स्मार्टफोन हो, टीवी स्मार्टफोन हो या फिर टीवी हो या फिर लैपटॉप हो या फिर कोई भी ऐसी चीज हो जिसमें हम ऑडियो और वीडियो को सुन सके, ऑडियो को देख सुन सकें और वीडियो को देख सकें, वो OTT प्लेटफॉर्म्स का उपयोग कर सकता है। लेकिन पहले पहले कौन टीवी कौन देख सकता था, जिसके घर में टीवी है उसको केबल ऑपरेटर का कनेक्शन लेना पड़ता था। लेकिन ओटीटी में ऐसा नहीं है। ओटीटी ने टीवी की पहुंच को हर इंसान के हाथ में लाके रख दिया, क्योंकि आप स्मार्टफोन के माध्यम से भी अपने टीवी के सारे चैनल्स को ओटीटी यानी कि ओवर द टॉप एप्लीकेशन के अंदर देख सकते हैं अगर आपके पास इंटरनेट है। तो ये क्या है, वेब बेस्ड यानी कि इंटरनेट बेस्ड सर्विस होती है जिस पर आप अपने लैपटॉप के अंदर, टीवी के अंदर या फिर आपके मोबाइल के अंदर क्या कर सकते हैं, ओटीटी यानी कि जितने भी आपके टीवी से संबंधित चैनल है या अपने देश विदेश की जानकारी है जो आप एंटरटेनमेंट में काम में ले सकते हैं, ये सारी चीजें आप क्या कर सकते हो अपने टेलीफोन, अपने फोन के अंदर देख सकते हो, यानी कि आपका स्मार्टफोन के अंदर देख सकते हो। किसकी सहायता से, ओटीटी की सहायता से। And anyone with the paid subscription can register and themselves and get unlimited access. इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि अगर आप अपने आप को रजिस्टर करते हैं और कुछ पे करते हैं यानी कि पेमेंट करते हैं तो आप वहां पर अनलिमिटेड एक्सेस को प्राप्त कर सकते हैं। जैसे जैसे कि आपके पहले टीवी में आता था कि आपने ये वाला सब्सक्रिप्शन ले रखा है या गोल्ड सब्सक्रिप्शन ले रखा है जिसमें आपको एक फिक्स्ड चैनल मिलते थे, लेकिन ओटीटी में ऐसा नहीं है। ओटीटी में आप एक पर्टिकुलर सब्सक्रिप्शन लोगे, उसमें आपको पूरे ओटीटी का यानी कि पूरे उस एप्लीकेशन का आपको कंप्लीट एक्सेस मिल सकता है, जिससे आप अपनी सहायता से अपनी मर्जी से किसी भी प्रोग्राम को, चाहे वो एंटरटेनमेंट से रिलेटेड हो, स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो या रोमांस की मूवीज हो या किसी भी तरह का कोई भी सीरियल हो, स्ट्रीम कर सकते हो। आप उसको क्या कर सकते हो, देख सकते हो। ये अभी इतना न्यूज में क्यों है, ये अभी इसलिए न्यूज में है क्योंकि 2020 आप जानते हैं कि ये सब ये रहा था हमारे लिए लॉकडाउन का है, जो क्योंकि इसमें कोविड 19 का कहर रहा था पूरे भारत के अंदर, जिससे जितने भी थिएटर्स थे जहां पर आप मूवीज देखते थे उन सभी उन सभी जगहों को क्या कर दिया गया, बंद कर दिया गया। तब से OTT platforms की मांग बहुत ही ज्यादा हो गई है और तब से लेके अभी तक करोड़ों की आ, करोड़ों की तादाद में इस पर देखने वाले लोगों की क्या हुई, वृद्धि हुई है। क्यों हुई है? क्योंकि OTT platform क्या करता है, हमें वेब बेस्ड सर्विस देता है जिसमें हम किसी भी ऑडियो या वीडियो कंटेंट को होस्ट या फिर हम क्या कर सकते हैं, स्ट्रीम कर सकते हैं। इसका मतलब जो मूवीज पहले आइनॉक्स वगैरह, आइनॉक्स हो गया, पीवीआर हो गया, वहां पर चलाई जाती थी, वहां पर स्ट्रीम की जाती थी, उन जगहों को बंद करने के बाद ये सारी जितनी भी मूवीज हैं, जितनी भी एंटरटेनमेंट संबंधी जितनी भी जानकारियां, जितनी भी एंटरटेनमेंट संबंधी जितनी भी मूवीज वगैरह हैं, उन सबको कहां पर प्ले किया गया, उन सबको OTT platforms के ऊपर स्ट्रीम किया गया लॉकडाउन की वजह से। क्योंकि ये हमें क्या करता है, web based internet, web based आपको ऑडियो और वीडियो सर्विस प्रोवाइड करवाने का काम करता है, जिस वजह से क्या कर सकते हैं, आपको थिएटर में जाने की जरूरत नहीं है, आप अपने घर बैठे अपने फोन के अंदर जितने भी ऑडियो वीडियो कंटेंट हैं जो उस OTT पर अवेलेबल हैं, आप उसको घर पर बैठे भी देख सकते हो। ये यहाँ पर एक क्रांति लाई गई इंडिया आ, इंडिया और वर्ल्ड के अंदर। हालांकि इससे पहले भी OTT का इस्तेमाल होता था, लेकिन 2020 में 20 और 20 के बाद, 2020 और 20 के बाद OTT platforms का बहुत ही ज्यादा उपयोग होने लग गया, क्योंकि आजकल हर इंसान घर बैठे सारी सुविधाएं प्राप्त करना चाहता है और कोविड की वजह से सारे जितने भी थिएटर्स हैं वो सभी बंद कर दिए गए, जिस वजह से जितने भी एंटरटेनमेंट संबंधित जितने भी ऑडियो और वीडियो कंटेंट्स हैं उन सभी को OTT platform पर होस्ट और स्ट्रीम किया जाने लगा। यहां पर हम याद रखेंगे कि OTT in India and its regulation, ये हमने ये बात की कि अगर अब इतना सारा कंटेंट, ऑडियो और वीडियो कंटेंट OTT के ऊपर अगर डाला जा रहा है, उसको स्ट्रीम किया जा रहा है, तो उसके लिए क्या कोई रेगुलेशन बॉडी है या नहीं, और OTT की इंडिया के रेस्पेक्ट में क्या कंडीशन है, what is the respect of OTT in Indian Indian. तो India is currently the world's fastest growing OTT market and is all set emerge the world sixth largest by 2025, यानी कि 2025 तक OTT विश्व का छठा यानी कि वर्ल्ड सिक्स नंबर पे मार्केट हो जाएगा। तो इतने बड़े मार्केट होने के बावजूद क्या इस पर कोई रेगुलेशन बॉडी है या नहीं? तो याद रखेंगे कि OTT पर कोई भी रेगुलेशन लगाने वाली बॉडी नहीं है। जैसे हम अगर बात करें कि OTT, there is no lower autonomous body to monitor and manage the digital contents provide these OTT platforms and it is made available to public at large without filter and screening। यानी कि OTT पर जितना भी ऑडियो और वीडियो कंटेंट आ रहा है जो इंटरनेट के माध्यम से प्रत्येक व्यक्ति के हाथ में उसके स्मार्टफोन के अंदर पाया जाता है या स्मार्टफोन के अंदर हम उसको एक्सेस कर सकते हैं, क्या उस पर कोई फिल्टर और स्क्रीनिंग हो रही है क्या? तो नहीं, उसमें कोई भी फिल्टर और स्कैनिंग नहीं होती थी। लेकिन जैसे कि हम जैसे कि हम एग्जांपल की तरफ बात करें, जैसे टीवी चैनल्स हैं वो किसके अंदर आते हैं, कम news comes under news broadcasters agency या एसोसिएशन, यानी कि जितने भी टीवी चैनल्स हैं, जितने भी आप न्यूज देखते हो वो सब किसके अंडर में आती है कि TV channels comes under news broadcaster association. उसी प्रकार अगर हम central film board of certification की बात करें, यानी कि जितनी भी आप मूवीज देखते हैं वो सारी किसके अंडर में आती है, C F, C B F C के अंदर में, जिसको हम अपनी लैंग्वेज में सेंसर बोर्ड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जिसको हम अपनी लैंग्वेज में सेंसर बोर्ड भी कहते हैं। ये निर्धारित करती है कौन सी फिल्म चलेगी, कौन सी फिल्म नहीं चलेगी। ये सारी फिल्म के कंटेंट को चेक करते हैं कि ये कंटेंट क्या किसी भी पर्टिकुलर कल्चर या किसी भी पर्टिकुलर रीजन को हैम्पर तो नहीं करने वाला है। वो सारी चीजें देखकर इस फिल्म, किसी भी फिल्म को स्ट्रीम करने के लिए परमिशन देते हैं। लेकिन अगर हम ओटीटी की बात करें तो ओटीटी के लिए ऐसा कुछ भी नहीं है। ओटीटी में कोई सा भी कंटेंट बिना किसी फिल्टर और बिना किसी स्क्रीनिंग के इंटरनेट के माध्यम से ओटीटी पर स्ट्रीम किया जा सकता है, क्योंकि उसके ऊपर कोई भी ऑटोनॉमस बॉडी नहीं है जो कि ओटीटी पर चलने वाले कंटेंट को रेगुलेट कर सकते, रेगुलेट कर सके, उसे मैनेज कर सके, उसे फिल्टर कर सके, उसे स्क्रीनिंग कर सके कि क्या हाँ ये, ये पर्टिकुलर कंटेंट इस एज के लिए है, ये पर्टिकुलर कंटेंट इस एज के लिए, क्या ये कंटेंट किसी रिलीजन या किसी कल्चर को हैम्पर तो नहीं करने वाला है। ऐसी कोई भी ऑटोनॉमस और ऐसी कोई भी रेगुलेटरी बॉडी नहीं है ओटीटी के रेस्पेक्ट में। जैसे इन, और इसी को आगे बढ़ाते हुए internet and mobile association of India IAMI ने एक सेल्फ रेगुलेटरी मॉडल को इंपोज किया। सेल्फ रेगुलेटरी मॉडल को बताया कि हम ओटीटी के ऊपर हम सेल्फ रेगुलेटरी मॉडल स्टार्ट करने जा रहे हैं, यानी कि internet and mobile association of India which the which, which is the representative body of the OTT platform comes up with the idea of self regulatory model, यानी कि वो सेल्फ रेगुलेटरी मॉडल के आइडिया को लेकर आए। अब आपको कि सर ये सेल्फ रेगुलेटरी मॉडल क्या होता है? सेल्फ रेगुलेटरी का मतलब, सेल्फ रेगुलेटरी मतलब मॉडल का मतलब ये होता है कि इसमें पर्टिकुलर जो चॉइस है वो व्यूअर यानी कि कंज्यूमर को दी गई कि क्या वो किस प्रकार का कंटेंट देखना चाहता है, जिसमें एज क्लासिफिकेशन, कंटेंट डिस्क्रिप्शन और पेरेंटल कंट्रोल। इसका मतलब क्या होता है कि ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर कोई भी कंटेंट अवेलेबल है तो उसमें पर्टिकुलरली एज क्लासिफिकेशन लिखा गया, लिखा जाएगा कि ये जो क्लास, ये जो कंटेंट है थर्टीन प्लस वाले लोगों के लिए या सिक्सटीन प्लस वाले लोगों के लिए या एटीन प्लस लोगों के लिए, यानी कि उस पर जो भी कंटेंट है ओटीटी पर अवेलेबल वो ओटीटी कंटेंट उसके नीचे एक डिस्क्रिप्शन डालेगा जिसमें वो लिखेगा कि पर्टिकुलर इसमें ये कंटेंट दिया गया है, चाहे वो इरोटिक है, चाहे वो वायलेंस से भरा हुआ है, जो भी कंटेंट है वो उसके अंदर दिया गया है, उसका क्लासिफिकेशन कंटेंट बीच में नीचे दिया जाएगा कि इस पर्टिकुलर वीडियो या ऑडियो के अंदर जो कंटेंट दिया गया है वो थर्टीन प्लस के लिए है या सिक्सटीन प्लस के लिए है या फिर एटीन प्लस के लिए। इसी को हम कहते हैं सेल्फ रेगुलेटरी मॉडल, जिसमें उन्होंने राइट टू चॉइस यानी कि अपने को चुनने का अधिकार को हैम्पर नहीं किया है। उन्होंने ये कहा है कि इस सेल्फ रेगुलेटरी मॉडल के पीछे उनका तर्क ये है कि हम व्यूअर के हाथ में उनकी चॉइस देना चाहते हैं कि चाहे वो इस वीडियो को देखें या ना देखें, जो चॉइस है वो पूरी व्यूअर यानी कि कंज्यूमर के हाथ में। कंटेंट डिस्क्रिप्शन कि इसके अंदर, इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर क्या कंटेंट है, क्या आपको उसको देखना चाहिए या नहीं देखना चाहिए, और पेरेंटल कंट्रोल यानी कि पेरेंट्स के बीच में कंट्रोल, यानी कि पेरेंट्स भी इस चीज को कंट्रोल कर सकते हैं कि ये वीडियो हमें फैमिली के साथ देखनी चाहिए नहीं, क्या ये हमारे बच्चों के लिए सही है या नहीं। यानी कि तीन कंट्रोल, इसको हम कहते हैं सेल्फ रेगुलेटरी मॉडल, जिसको I M, I A M I ने इंपोज किया और बताया कि हम OTT platforms के ऊपर किसी भी तरह का कोई भी आउटर सोर्स नहीं चाहते हैं, आउटर प्रेशर नहीं चाहते हैं, हम इसको सेल्फ रेगुलेटरी मॉडल के तहत हम इसको इंपोज करना चाहते हैं, जिसमें राइट टू चॉइस का जो राइट टू चॉइस है वो कंज्यूमर यानी कि कस्टमर यानी कि खुद व्यूअर के हाथ में होगी, वो चाहे तो इस कंटेंट को देखे चाहे ना देखे। इसके पीछे उनका तर्क यह था कि हम व्यूअर की चॉइस को हम हैम्पर नहीं करना चाहते, जिसमें एज क्लासिफिकेशन दे रखा होगा कि उम्र, आयु वर्गीकरण, सामग्री विवरण और माता पिता का नियंत्रण। लेकिन इसके बावजूद भी 2019 तक और उसके बाद में काफी सारे केसेस हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में रजिस्टर हुए, अलग-अलग स्टेट के हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अंदर रजिस्टर हुए ओटीटी के कंटेंट्स को लेकर। तो इसी तरह से तो इसी में आगे बढ़ते हुए सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को यह आदेश दिया कि आप पर्टिकुलर ओटीटी को रेगुलेट करने के लिए किस बॉडी का निर्माण करें, क्या आप उसको सेंसर बोर्ड के अंदर ही ला रहे हैं, क्योंकि 2019 तक, 2019 और 19 तक जहां सुप्रीम कोर्ट और अलग-अलग स्टेट के हाई कोर्ट में अलग-अलग जगह से पीआईएल पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन दायर की गई, जिसमें कहा गया कि ओटीटी के कंटेंट को रेगुलेट करना बहुत जरूरी, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा वायलेंस है, बहुत ज्यादा इरोटिक मूवीज इसमें दिखाई जा रही है, क्योंकि इसमें कोई भी डेटा या कोई भी ऑडियो और वीडियो कंटेंट बिना किसी स्क्रीनिंग और बिना किसी फिल्टरेशन के ओटीटी पर सीधा से सीधा स्ट्रीम किया जा रहा है, तो उसको कंट्रोल करना बहुत ही ज्यादा जरूरी, क्योंकि हम जानते हैं कि 2025 तक ये वर्ल्ड की world six largest OTT market बन जाएगा इंडिया, क्योंकि यहां पर कंटिन्यूअसली व्यूअर्स बढ़ते जाने। 2019 तक 17 करोड़ ही व्यूअर्स थे, लेकिन 2021 तक 2021 और 22 तक इसमें लगभग 50 करोड़ व्यूअर्स ज्यादा बढ़ गए थे, यानी कि व्यूअर्स की संख्या बढ़ती जा रही है। इस आधार पर उसके कंटेंट को यानी कि ओटीटी पर स्ट्रीम होने वाले कंटेंट को रेगुलेट करना बहुत जरूरी है। इसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए, इसी में आगे बढ़ते हुए सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को यह पूछा कि क्या आप ओटीटी को रेगुलेट करने के लिए क्या कोई ऑटोनॉमस बॉडी बनाने वाले हैं, तो उसमें सुप्रीम कोर्ट ने एक सॉरी उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक ऑर्डिनेंस सॉरी एक गजट में एक नोटिफिकेशन पास किया न्यू दिल्ली में नाइन नवंबर 2020 को, जिसमें गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट ने यह कहा कि in the government of India allocation of business rules 1961 in the second schedule under the heading ministry of information and technology, यानी कि सूचना information ministry of information and broadcasting, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, after entry 22 the following sub heading and entries shall be inserted, namely digital online media, films and audio visuals programs made available by OCP, यानी कि ऑनलाइन कंटेंट प्रोवाइडर्स, जिसको हम OTT भी कहते हैं। OTT एक्चुअल में क्या है? OTT एक्चुअल में OCP होता है। ओसीपी का मतलब होता है ऑनलाइन कंटेंट प्रोवाइडर्स, यानी कि ऑनलाइन जो भी आपको कंटेंट मिल रहा है, चाहे वो क्लास से रिलेटेड हो, चाहे वो आपके एंटरटेनमेंट से रिलेटेड हो, वो सारा आप किसके अंडर में आएगा, वो सारा आएगा आपका सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के अंदर में। ये ऑर्डर कब पास किया सेंट्रल गवर्नमेंट ने? नाइन्थ ऑफ नवंबर 2020, जब जब सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को पूछा कि क्या आप ओटीटी पर कोई रेगुलेटरी बना बॉडी बनाने वाले हैं, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने नाइन्थ नवंबर नाइन ट्वेंटी ट्वेंटी को ये ऑर्डर पास किया, ऑर्डर, ऑर्डर गजट में छापा, ये नोटिफिकेशन गजट में दिया कि जितने भी films and audio visual programmes हैं वो मेड अवेलेबल बाय ओसीपी, यानी कि ऑनलाइन कंटेंट प्रोवाइडर्स, जो एक ओटीटी का ही ओटीटी है, यानी कि ओटीटी को हम ओसीपी भी कहते हैं, online content providers, and news and current affairs content on the online platforms comes under सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, यानी कि ministry of information and broadcasting, यानी कि जितना भी ओटीटी पर कंटेंट अवेलेबल है वो सारा क्या होगा, वो सारा फिल्टर होगा, स्क्रीन होगा, किसके द्वारा, ministry of information and broadcasting के द्वारा, by the ministry of information and broadcasting. और इसमें क्या होगा, ओसीपी यानी कि ऑनलाइन कंटेंट प्रोवाइडर्स होंगे, और क्या होंगे, जितने भी आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर न्यूज और करंट अफेयर्स मिलते हैं वो सारे आप किसके अंडर में आएंगे, वो सारे सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय यानी कि ministry of information and broadcasting के अंतर्गत आएंगे। ये ऑर्डर गजट में, ये नोटिफिकेशन गजट में कब आया, नाइन्थ नवंबर 2020 को सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऑर्डर दिया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन दिया, और इस पर साइन किसके हैं, president, honourable president Ramnath Kovind ji के। उसके बाद क्या हम, अगर हम यहाँ पर OTT platforms की बात करें, क्योंकि यहाँ पर यह चीज आ गई कि OTT platforms को अब रेगुलेट किया जाएगा किसके द्वारा, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा, ministry of information and broadcasting के द्वारा ओटीटी के प्लेटफॉर्म्स को अब क्या किया जाएगा, रेगुलेट किया जाएगा, उस पर आने वाले कंटेंट को फिल्टर किया जाएगा और उसकी क्या की जाएगी, स्क्रीनिंग की जाएगी। लेकिन हम यहां पर बात करें कि क्या यह जो नया नोटिफिकेशन दिया गया है जो OTT platform से संबंधित है, क्या यह सही है, क्या यह गलत है, और ओटीटी के हमें क्या एडवांटेजेस हैं और ओटीटी के हमें क्या डिसएडवांटेज है, यानी कि अगर ओटीटी में अगर हमें कोई अच्छी चीज मिल रही है तो वो हमारे लिए फायदे की बात है या नहीं है, और ओटीटी से हमें किस प्रकार का नुकसान हो रहा है। क्योंकि हम ये बात तो कर चुके हैं कि ओटीटी एक्चुअली में है क्या। ओटीटी आपके लिए एक वेब बेस्ड सर्विस है और जिसके पास भी इंटरनेट है और स्मार्टफोन है या मोबाइल है या टीवी है, कुछ भी है, उसके द्वारा वो क्या कर सकता है, इंटरनेट के माध्यम से ओटीटी के सारे कंटेंट को क्या कर सकता है, एक्सेस कर सकता है। और इसका जो रेगुलेटरी मॉडल है वो भी क्या था, सेल्फ रेगुलेटरी मॉडल था, जिसमें व्यूअर्स की अपनी राइट टू चॉइस है कि वो किस प्रकार के कंटेंट को देखना चाहता है, क्योंकि कंटेंट के डिस्क्रिप्शन में ये सारी चीजें दे, दे दी गई है और व्यूअर को अपनी चॉइस रखी गई है कि व्यूअर किस कंटेंट को देखना चाहता है या नहीं देखना चाहता है, वो अपनी व्यूअर की चॉइस होता है। अब हम यहां पर बात करते हैं इसके कॉज और इफेक्ट की। अगर हम बात करें एडवांटेज ऑफ OTT platforms, यानी कि अगर मैं आपके OTT platforms की लाभ की बात करूं तो OTT platforms के लाभ में सबसे पहला लाभ आता है इजी एक्सेस, यानी कि जिसके पास भी इंटरनेट है वो OTT platforms को आसानी से एक्सेस कर सकता है, क्योंकि इसके लिए सिर्फ इंटरनेट चाहिए।
और एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस चाहिए जिसमें आप OTT platforms को एक्सेस कर सकें कर सकें। तो उसके लिए आपको चाहिए इजी, उसके लिए OTT platform का जो एडवांटेज है वो है आपका इजी एक्सेस। इजी एक्सेस मतलब आप अगर गाड़ी में जा रहे हैं तो भी उसको देख सकते हैं, ट्रेन में जा रहे हैं तो भी आप देख सकते हैं। क्या आप टीवी को हर जगह ले जा सकते हैं क्या? नहीं ले जा सकते। लेकिन ओटीटी के माध्यम से आप किसी भी कंटेंट को कहीं पर भी किसी भी समय एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन अदर जितने भी हमारे पास अदर जितने भी ब्रॉडकास्टिंग कंटेंट है उनको हम इस तरह से नहीं देख सकते। फिर आता है cost effective. Definitely cost effective है क्योंकि जितना भी ओटीटी पर हम एक्सेस करते हैं वो क्या है, एक कम पैसे में हमको मैक्सिमम एक्सेस मिल जाता है, हम जो चाहे चीजें वो देख सकते हैं। And diversity of content, diversity of content मतलब अगर आपको टीवी में न्यूज देखना है तो न्यूज ही चलेगा, लेकिन अगर आपको ओटीटी ओटीटी एप्लीकेशंस के ऊपर आपको कुछ भी देखना है, चाहे वो रोमांस से रिलेटेड चीज हो, आपको वायलेंस से रिलेटेड चीज देखनी हो, या फिर आपको न्यूज देखनी हो, आपको हर प्रकार का कंटेंट, यानी कि उसमें कंटेंट की बहुत ज्यादा क्या है डाइवर्सिटी, आपको हर प्रकार का चैनल कहां पर मिलेगा, ओटीटी ऐप्स के ऊपर पाया जाएगा। यानी कि डाइवर्सिटी ऑफ कंटेंट, आपको मूवीज देखना है, आपको एंटरटेनमेंट मूवीज देखना है, आपको कॉमेडी मूवीज देखना है, आपको हिट मूवीज देखना है, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, डाइवर्सिटी ऑफ कंटेंट यानी कि ओटीटी के माध्यम से आप यहां पर देख सकते हैं। और उसके बाद अगला जो पॉइंट आता है वो उसका एडवांटेज है कि provide new and high quality content, यानी कि ओटीटी पर जितना भी कंटेंट आपको दिया जाता है वो सारा क्या है, एचडी क्वालिटी यानी कि हाई क्वालिटी में पाया जाता है। And the content that is being provided such a large number users needs being regulated, move the government is perfect step in the direction of controlling the objectable content and present on the online streaming platform. यहां मैंने ये कहा है कि आपको अगर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के इतने सारे लाभ हैं तो उसमें ये ये भी चीज है कि इतनी सारी चीजें आपको मिल रही है, तो इसके साथ साथ क्या होना चाहिए, इस पर एक कंट्रोल भी होना चाहिए। क्या होना चाहिए, कंट्रोल भी होना चाहिए। लेकिन इसके रेस्पेक्ट में उन्होंने ये कहा है कि हमने आपको एक सेल्फ रेगुलेटरी मॉडल दिया है जो कि आपको राइट टू चॉइस का अधिकार देता है, यानी कि दर्शकों के पास क्या है, अपनी चॉइस का पसंद है। और दूसरी बात यह है कि politically sensitive but relevant topics, ये ओटीटी के माध्यम से संभव है और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। इंपॉर्टेंट चीज क्यों है? क्योंकि जैसे कि आपने ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर बहुत सारी वेब सीरीज देखी जिसमें आपने जमतारा की बात करें, स्पेशल ऑप्स की बात करें, क्रिमिनल जस्टिस की बात करें, ये कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको मेन स्ट्रीम में लाना पॉसिबल नहीं था, इनके ऊपर कोई भी मूवीज बनाना पॉसिबल नहीं था, क्योंकि कहीं ना कहीं सेंसर बोर्ड जो होता है वो पॉलिटिक पॉलिटिकली मोटिवेटेड होता है। वो सेंसर बोर्ड क्या करता है, ऐसी मूवीज को स्ट्रीम नहीं करने देता है जिससे पॉलिटिकली हैम्पर होगा। तो ओटीटी में ऐसा कोई रेगुलेशन नहीं है, इस वजह से हम क्या कर सकते हैं, ऐसे टॉपिक को भी टच कर सकते हैं जो कि पॉलिटिकली या पॉलिटिकली पॉलिटिकली सेंसिटिव है बट क्या है, रिलेवेंट टॉपिक है, जैसे कि जमतारा। जमतारा वेब सीरीज में क्या दिखाया गया है कि किस प्रकार मोबाइल के थ्रू क्या कर सकते हैं, स्कैम होते हैं, वाइड स्कैम होता है, वो उसमें दिखाया गया है। उसी प्रकार अगर हम बात करें स्पेशल ऑप्स, स्पेशल ऑप्स में क्या है, संसद यानी कि पार्लियामेंट के ऊपर किस प्रकार से अटैक हुआ, इस पर मूवीज बनाना पॉसिबल नहीं था, तो क्या किया, ओटीटी के माध्यम से उसको रिलीज किया गया तथा इसको यह बताया गया कि किस प्रकार हमारे प्रशासन ने उसको अच्छे से कंट्रोल किया। उसके बाद दिल्ली क्राइम, दिल्ली क्राइम में यह बताया गया कि निर्भया केस में गवर्नमेंट ने और प्रशासन ने किस प्रकार उसको इतना जल्दी से सॉल्व किया। और हम अगर बात करें क्रिमिनल जस्टिस की, जिसमें क्या बताया गया, जुवेनाइल जस्टिस के बारे में बताया गया कि किस प्रकार बच्चों के अधिकारों का हनन किया जाता। तो इसको इन सारे टॉपिक्स को मेन स्ट्रीम के थ्रू कवर करना पॉसिबल नहीं था। तो ये भी एक ओटीटी का एडवांटेज है कि इसके द्वारा हम उन ऐसे टॉपिक्स को कवर कर सकते हैं जिनको मूवीज या सेंसर मूवीज या फिर मेन स्ट्रीम के मेन स्ट्रीम के द्वारा टच करना पॉसिबल नहीं है। लेकिन हम साथ ही अगर हम इसके डिसएडवांटेज की बात करें कि ओटीटी की वजह से हमें क्या डिसएडवांटेज होगा, तो ओटीटी की वजह से सबसे पहला डिसएडवांटेज है वो डिसएडवांटेज ये है कि जिसके पास इंटरनेट का एक्सेस नहीं है वो ओटीटी का इस्तेमाल नहीं कर सकते, या फिर जिसके पास पुअर इंटरनेट कनेक्शन यानी कि अगर इंटरनेट की कनेक्टिविटी सही नहीं है वो भी क्या वो क्या कर सकता है, वो ओटीटी को एक्सेस नहीं कर सकता। And threat to culture and tradition, यानी कि ओटीटी पर कुछ ऐसे कंटेंट भी होते हैं जो हमारे संस्कृति और हमारे ट्रेडिशन यानी कि हमारे व्यवहार को क्या कर सकते हैं, हैम्पर करने का भी काम कर सकते हैं। लेकिन याद रखिए कि जब भी हम ओटीटी की बात करते हैं तो ओटीटी का इन्वेंशन इसलिए किया गया था कि कुछ ऐसे टॉपिक्स जिनको हम पॉलिटिकली या मेन लाइन में टच नहीं कर पाए उनको ओटीटी के माध्यम से उनको ओटीटी के माध्यम से दिखाना ताकि जनता तक वो सारी बातें पहुंच सके। लेकिन अगर हम इसको रेगुलेट कर देंगे, अगर हम यहाँ पर इसको रेगुलेशन में कर देंगे तो हम उन कभी भी कंटेंट्स को मेन स्ट्रीम लाइन में कभी हम उसको मेन स्ट्रीम लाइन में कभी भी हम उसको दिखा नहीं पाएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं सेंसर बोर्ड उसको क्या करेगा, कंट्रोल करने की कोशिश करेगा। तो ये भी क्या है इसका डिसएडवांटेज है। और काफी सारे लोगों ने इसके बारे में ये भी कहा है कि ओटीटी एक क्या, ओटीटी हमारे फ्री ऑफ स्पीच को क्या करेगा, हैम्पर करेगा, right to free of speech को क्या करेगा, हैम्पर करेगा। और नो रेगुलेटरी बॉडी, ये भी इसका एक डिसएडवांटेज है कि यानी कि ओटीटी के ऊपर कोई भी बॉडी इसको कंट्रोल करने के लिए नहीं है, इसलिए सारे जो सारे कंटेंट है, चाहे वो सेक्सुअली एक्टिव हो, चाहे वो वायलेंस से रिलेटेड हो, वो सारे कंटेंट बिना किसी फिल्टर के क्या आ जाते हैं, इस पर आ जाते हैं। दूसरा आता है पीपल बिकम एडिक्टेड, यानी कि लोग इसके क्या हो जाते हैं, आदी हो जाते हैं। Hamper to right to free speech, ये भी इसका क्या है, डिसएडवांटेज है, यानी कि यहां पर हम अपनी बातों को खुल के नहीं कह पाते हैं, क्योंकि अगर इसका रेगुलेशन हो गया ओटीटी का तो इस पर क्या होगा, इस पर हम खुल के अपनी बात नहीं कर पाएंगे और कहीं ना कहीं सेंसर बोर्ड या फिर कहीं ना कहीं news news sorry broadcasting agency क्या करेगी, इसको कंट्रोल करने की कोशिश करेगी कि आप पर्टिकुलर आप ये कंटेंट ओटीटी पर ओटीटी पर प्ले नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो कहीं ना कहीं क्या होती है, पॉलिटिकली कनेक्टेड होती है। Too much violence and sex and hinder the development of art, यानी कि कला के विकास में भी क्या होगी, बाधक होगी। ये सारे क्या हैं, इसके डिसएडवांटेज हैं। लेकिन अगर यहीं पर हम बात करें कि यह सही है या नहीं, तो हर चीज के हमेशा दो पॉइंट होते हैं। सही इसलिए है क्योंकि इस पर बहुत सारा कंटेंट ऐसा अवेलेबल है जो कि बच्चों के काम का नहीं, या फिर जो हम फैमिली के साथ बैठ के नहीं देख सकते, या फिर उसमें बहुत ज्यादा वायलेंस है, क्योंकि इसके ऊपर क्या है, रेगुलेटरी बॉडी नहीं है। लेकिन इसी के लिए इसी के काउंटर में इसी के काउंटर में OTT platforms ने अपना ये व्यू दिया कि हम इसमें पर्टिकुलर व्यूअर की राइट टू चॉइस को हैम्पर नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि हम प्रत्येक कंटेंट के अंदर, यानी कि एक एक कंटेंट के अंदर हम नीचे डिस्क्रिप्शन में उसमें एज क्लासिफिकेशन दे रहे हैं, उसमें पर्टिकुलर हम ये बता रहे हैं कि इसमें पर्टिकुलर कंटेंट किससे रिलेटेड होगा। तो ये सारी चॉइस हमने किसके हाथ में दी है, व्यूअर्स के हाथ में दी है। तो पर्टिकुलर ये यहाँ पर टॉपिक बनता नहीं है, क्योंकि हम व्यूअर्स के हाथ में उसकी इच्छा दे रहे हैं कि आप इस कंटेंट को देखना चाहें तो देखें, नहीं देखना चाहें तो नहीं देखें। तो ये सारे इसके एडवांटेज हैं और ये सारे इसके क्या है, डिसएडवांटेज हैं। डिसएडवांटेज में ये है इसको कि कोई भी इंसान जो अपने आप को फ्री, फ्रीली कोई भी बात बोल सकता है ओटीटी के माध्यम से, वो यहाँ पर नहीं हो पाएगा। जैसे कि मैंने आपको टॉपिक बताए थे, जैसे कि जमतारा हो गया, स्पेशल ऑप्स हो गया, कैसे पार्लियामेंट पर अटैक हुआ, क्रिमिनल जस्टिस हो गया जिसमें जुवेनाइल जस्टिस के बारे में बात की गई। इसके अलावा बहुत सारे ऐसी ओटीटी, बहुत सारे ऐसे वेब, वेब सीरीज हैं जो कि उन, उन पॉलिटिकल इश्यूज को टच करते हुए निकले हैं जो कि मेन स्ट्रीम लाइन में पॉसिबल नहीं था। साथ ही इसलिए, साथ ही इसको कंट्रोल करने की जरूरत इसलिए भी कही जाती है क्योंकि पहले ये सिर्फ होस्टिंग और उसके बाद होस्टिंग और उसको स्ट्रीम करने का ही काम करते थे कंटेंट को, लेकिन अब ये प्रोडक्शन के काम में भी इसका ओटीटी का उपयोग प्रोडक्शन में भी किया जा रहा है कि जैसे मूवीज बनी, जैसे शकुंतला देवी, इसका इसको अमेजन प्राइम पर उसको प्रोडक्शन किया गया था। इसी प्रकार शेरशाह जैसे भी मूवी आई है, इसको भी प्रोडक्ट, इसका भी प्रोडक्शन अमेजन प्राइम पर किया गया था। तो इसलिए इसको रेगुलेट करना भी जरूरी है। लेकिन अगर हम यहाँ पर आगे की राह की बात करें तो OTT platforms is necessary with digital awareness, but the unbiased regulatory body to regulates the content on the OTT platform is necessary. अगर हम यहाँ पर आगे की बात करें कि आगे इसमें क्या होना चाहिए, तो सबसे पहले जो बात है कि इस कंटेंट को देखने वाले व्यक्ति में क्या होनी चाहिए, डिजिटल अवेयरनेस को फैलाना चाहिए कि आपके लिए कंटेंट काम का है या नहीं है, आपको ये कंटेंट देखना चाहिए या नहीं है देखना चाहिए। तथा उसके साथ ही एक ऐसी रेगुलेटरी बॉडी ओटीटी के ऊपर होनी चाहिए जो पूरी तरीके से अनबायस्ड होनी चाहिए, क्योंकि साथ ही इसमें राइट टू स्पीच का जो हमारा फंडामेंटल राइट है वो हैम्पर नहीं होना चाहिए। इसीलिए यहां पर क्या होनी चाहिए, एक सेल्फ अनबायस्ड रेगुलेटरी बॉडी होनी चाहिए जो ओटीटी पर आने वाले कंटेंट को स्क्रीनिंग कर सके, उसको क्या कर सके, फिल्टर कर सके। लेकिन साथ ही ये भी ध्यान में रखना चाहिए कि इसमें राइट टू स्पीच का हमारा राइट है वो कभी भी हैम्पर नहीं होना चाहिए, क्योंकि ओटीटी का जो कॉन्सेप्ट है वो इसलिए लाया गया था कि आप उन टॉपिक्स पर बोल सकें जो आप पब्लिकली या फिर पॉलिटिकली आप उसको नहीं बोल सकते, तथा उन कंटेंट्स को दिखाया जाए जो कि मेन स्ट्रीम के थ्रू दिखाना पॉसिबल नहीं है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन है किसके बारे में, ओटीटी यानी कि over the platform, over the top platform के बारे में जो हमने आज डिस्कस किया। अगर इसी प्रकार से आप अलग-अलग टॉपिक्स के बारे में और डिस्कशन चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज्वाइन करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तथा इसी प्रकार अगर आप IAS और RAS के कोर्सेज से जुड़ना चाहते हैं तो हमारी एप्लीकेशन पर हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें तथा उसमें हमारे कोर्सेज को बाय करें। Thank you.